अस्सलाम वालेकुम। Chapter number ten properties of matter चल रहा है हमारा, और पिछली वीडियो से हमने pascal's law स्टार्ट किया था, जिसकी एक application को काफ़ी डिटेल के अंदर उस वीडियो में डिस्कस किया था। और आज इस वीडियो के अंदर हम उसकी जो बकाया दो application रह गई थी, जो कि HYDRAULIC BRAKE और HYDRAULIC PRESS है, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग इन दोनों को डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे HYDRAULIC PRESS से, क्योंकि इसकी जो डिस्क्रिप्शन है या फिर ये वाली जो HYDRAULIC PRESS है, ये बिल्कुल same to same hydraulic lift की तरह है। इसकी construction भी बिल्कुल सेम है, working भी बिल्कुल सेम है, सिर्फ थोड़ा सा जो है माइन्यूट सा इनके अंदर डिफरेंस है, जो कि इनके फंक्शन के अंदर और इनके uses के अंदर आता है। बाकी सारी की सारी चीज़ें वही हैं। तो ये हम लोग पहले डिस्कस करेंगे ताकि, क्योंकि अभी जो हाइड्रोलिक लिफ्ट पड़ी हुई है वो नई नहीं है, ताज़ा है, तो ये वाली बिल्कुल उसी की तरह की है, तो ये दोनों आसानी से एक साथ जो है समझ में आ जाएंगी। फिर आखिर में जो है हम लोग HYDRAULIC BRAKE को डिस्कस करेंगे, जो कि दूसरे नंबर पे थी बुक के अंदर। पहली हाइड्रोलिक लिफ्ट थी, दूसरी HYDRAULIC BRAKE है, और तीसरी जो है वो हमारे पास HYDRAULIC PRESS है। एक हमने डिस्कस कर ली है हाइड्रोलिक लिफ्ट, जो कि पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस की थी pascal law के साथ, और ये वाली जो है वो हम लोग आज अभी डिस्कस कर रहे हैं, तीसरी वाली HYDRAULIC PRESS वाली, और जो ये वाली दूसरी वाली HYDRAULIC BRAKE, ये इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। ये तीनों की तीनों जो थी वो applications थी pascal law को अप्लाई करते हुए। ये तीनों की तीनों हमने चीज़ें या मशीनें जो हैं वो डिज़ाइन की हैं या फिर बनाई हैं। तो स्टार्ट करते हैं HYDRAULIC PRESS के साथ। और HYDRAULIC PRESS जो है जी, तो ये हमारे पास HYDRAULIC PRESS है सारे का सारा, जिसको हमने चार पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है, सेम उसी तरह जिस तरह हाइड्रोलिक लिफ्ट को किया था। सबसे पहला जो पार्ट है इसके अंदर हमने principal बताया हुआ है कि HYDRAULIC PRESS किस principal के ऊपर काम करता है, फिर इसकी construction कि ये बना हुआ कैसे है, फिर इसकी working कि ये वर्क कैसे करता है, और आखिर में जो है वो इसका यूज़ कि ये किस लिए यूज़ किया जाता है या फिर किस काम आता है। तो अगर principal की बात की जाए तो it works on the principle of Pascal law. Same उसी तरह जिस तरह हाइड्रोलिक लिफ्ट थी कि वो भी principle of pascal law के ऊपर काम कर रही थी, या फिर उसका जो principal था वो pascal law था, जो कि क्या था कि प्रेशर जब लिक्विड के ऊपर लगाया जाए, किसी इनक्लोज लिक्विड के ऊपर प्रेशर लगाया जाए, तो वो जो प्रेशर है हमारा वो इक्वली ट्रांसमिट हो जाता है, जहाँ जहाँ लिक्विड मौजूद है पूरे के पूरे लिक्विड के ऊपर इक्वली ट्रांसमिट हो जाता है। तो इसका भी principal वही है। फिर अगर construction की बात करें तो construction भी इसकी बिल्कुल सेम वैसे ही है, जो कि हमें डायग्राम देख के भी पता लग रही है। सिर्फ फ़र्क इतना सा है कि ये वाली जो चीज़ है ये इसके अंदर थोड़ी सी डिफरेंट नज़र आ रही है, जो कि जब हम construction पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा। तो construction इसकी कुछ इस तरह से है कि it consist of two cylinders, दो वही दो सिलेंडर से मिलके बना हुआ है। One is narrow and the other is wider.
एक ये वाला जो हमारे पास सिलेंडर है ये नैरो है, छोटा है या फिर पतला है, और जो दूसरे वाला सिलेंडर है वो खुला है, वाइडर है या फिर बड़ा है या फिर ग्रेटर है। Both are connected with each other by a tube, और ये जो दोनों के दोनों सिलेंडर हैं ये आपस में एक ट्यूब की मदद से कनेक्टेड है, जुड़े हुए हैं। And fitted with air tight pistons, और इनके ऊपर जो है वो एयर टाइट पिस्टन हमने लगाए हुए हैं। यहाँ पे भी पिस्टन है और यहाँ पे भी जो है ये पूरे का पूरा पिस्टन है, आ, जिनकी मदद से हम इसको नीचे और इसको जो है वो ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं, मतलब इस लिक्विड को नीचे की तरफ प्रेस कर सकते हैं या फिर प्रेशर नीचे की तरफ इस लिक्विड के ऊपर लगा सकते हैं इन पिस्टन्स की मदद से। Tight pistons and contains an incompressible fluid, और ये जो पूरे का पूरा यहाँ पे, अ, चीज़ नज़र आ रही है आपको, ये इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है या फिर लिक्विड है, अ, जो कि इन दोनों के अंदर या फिर इस पूरी की पूरी चीज़ के अंदर मौजूद है। Piston B is provided with a rigid roof. यहाँ तक तो पूरी की पूरी इसकी जो construction थी वो सेम हाइड्रोलिक लिफ्ट की तरह थी, सिर्फ ये वाली जो चीज़ है, ये वाली चीज़ यहाँ पे नहीं है। और वो क्या है कि पिस्टन बी जो है, यानी कि ये वाला जो पिस्टन है, is provided with a rigid roof, कि इसको हमने इस केस के अंदर या फिर इस मशीन के अंदर एक रिजिड रूफ जो है वो प्रोवाइड किया हुआ है। रिजिड का मतलब कि सख्त किस्म का या फिर मजबूत किस्म का, रूफ मतलब छत, कि छत जो है वो हमने इसके ऊपर लगाई हुई है या फिर एक चीज़ जो है वो ऊपर हमने इसके ऊपर लगाई हुई है मजबूत किस्म की पिस्टन बी के ऊपर। आ, तो ये थी इसकी construction. अब इसकी working के ऊपर आते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। आ, working भी इसकी सेम उसी तरह है हाइड्रोलिक लिफ्ट की तरह, कि यहाँ से हम लोग प्रेशर अप्लाई करेंगे स्मॉल फोर्स से, और वो जो हमारी स्मॉल फोर्स है वो यहाँ पे आके एक बड़ी फोर्स जनरेट करेगी जो कि इसको ऊपर की तरफ मूव करवाएगी। तो पिस्टन एट ए वन, इस एरिया वन के ऊपर जो पिस्टन है can be move downward by a small force F one, कि ये वाला जो पिस्टन है इसको हम लोग नीचे की तरफ मूव कर सकते हैं एक छोटी सी फोर्स के थ्रू, जो कि फ़र्ज़ करो कि एफ वन है, मतलब इसको एफ वन से हम लोग नीचे की तरफ मूव कर सकते हैं। Pressure is transmitted from narrow cylinder equally through the liquid. तो इससे क्या होगा, इसको नीचे की तरफ मूव करने से क्या होगा कि प्रेशर जो है वो इंसर्ट हो जाएगा या फिर ट्रांसमिट हो जाएगा इस पूरे के पूरे लिक्विड के अंदर, आ, इस नैरो सिलेंडर से। मतलब यहाँ से हम लोग प्रेशर एग्जर्ट करेंगे और वो प्रेशर जो है वो ट्रांसमिट हो जाएगा इक्वली, आ, पूरे लिक्विड के अंदर। The piston at A two moves upward. अब ये जो प्रेशर हमने यहाँ से एग्जर्ट किया है, इंसर्ट किया है, वो प्रेशर ट्रांसफ़र होता होता यहाँ पे आएगा, इस वाले पिस्टन पे भी लगेगा अपवर्ड डायरेक्शन में। और ये जो हमारे पास पिस्टन है बी के ऊपर, यानी कि ए टू एरिया टू वाला जो पिस्टन है, ये एफ टू फोर्स से ऊपर की तरफ जो है वो मूव कर जाएगा अपवर्ड डायरेक्शन में।
This piston compresses the material placed between piston and the roof. और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि जो भी चीज़ हमें प्रेस करनी होती है, HYDRAULIC PRESS का मतलब कि किसी चीज़ को प्रेस करना, तो ये हमारे पास हाइड्रोलिक पूरी मशीन थी, वही हाइड्रोलिक लिफ्ट थी। और हाइड्रोलिक लिफ्ट के ऊपर ही क्या किया कि हमने एक रिजिड रूफ लगा दिया और जो भी चीज़ फ़र्ज़ करो कि हमने जो प्रेस करना है, जिस चीज़ को कंप्रेस करना है, वो यहाँ पे रख देंगे। और जब ये पिस्टन ऊपर की तरफ मूव करेगा तो ऊपर जो हमारे पास छत है या फिर रूफ है, आ, वो इसको कंप्रेस कर देगा। मतलब नीचे से यहाँ पे जो है वो, आ, चीज़ पड़ी हुई है और जब ये पिस्टन ऊपर की तरफ मूव करेगा तो इसके दरमियान, रूफ के दरमियान और पिस्टन के दरमियान जो भी चीज़ होगी वो कंप्रेस हो जाएगी या फिर प्रेस हो जाएगी। तो ये इसकी working है। और ये कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है या फिर इसके uses क्या हैं, तो uses इसके ये हैं कि HYDRAULIC PRESS is used for compressing soft materials. Soft किस्म के जो मटेरियल्स होते हैं हमारे पास, उनको कंप्रेस करने के लिए, यानी कि उनको प्रेस करने के लिए ये, आ, काम आता है। example जो दी हुई है वो कॉटन की दी हुई है कि कॉटन को जो है वो हम लोग कॉम्पैक्ट बेल्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं, यानी कि, आ, कॉटन जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा जगह घेर रहा होता है, तो जब उसको ट्रांसफ़र या फिर ट्रांसपोर्ट करना होता है तो वो उनकी हम लोग एक कॉम्पैक्ट बेल्स बना लेते हैं, आ, मतलब उसको कंप्रेस कर देते हैं ताकि जगह जो है वो काफ़ी कम घेरे और आसानी से जो है वो ट्रांसपोर्ट हो जाए। तो कॉम्पैक्ट बेल्स के अंदर कन्वर्ट करने के लिए हम लोग ये HYDRAULIC PRESS इस्तेमाल करते हैं, जिसके अंदर क्या होता है कि एक स्मॉल फोर्स हम लोग अप्लाई करते हैं यहाँ पे और वो वहाँ पे एक बड़ी फोर्स के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, फिर जनरेट करती है ये वाली स्मॉल फोर्स हमारी एक बड़ी फोर्स एफ टू, जो कि यूज़ की जाती है इस पिस्टन को ऊपर की तरफ मूव करने में। और इनके दरमियान जो भी यानी कि कॉटन है फ़र्ज़ करो, तो कॉटन यहाँ पे रखा और वो जो है वो प्रेस हो जाएगा या फिर कंप्रेस हो जाएगा और कॉम्पैक्ट बेल्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, जिसको हम लोग फिर आगे, आ, ट्रांसपोर्ट वगैरह करेंगे। तो ये हमारे पास HYDRAULIC PRESS था जो कि बिल्कुल आसान था, हाइड्रोलिक लिफ्ट की तरह था। आ, हाइड्रोलिक लिफ्ट को काफ़ी डिटेल के अंदर हमने डिस्कस किया था, तभी इसको हमने जो है वो शॉर्ट के अंदर यहाँ पे डिस्कस किया है, इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं गए इसके। तो आखिरी जो चीज़ रह गई हमारे पास वो HYDRAULIC BRAKE है, तो उसको भी इसी तरह से हम लोग समझ लेते हैं। तो बढ़ते हैं HYDRAULIC BRAKE के ऊपर। तो ये सारे के सारा हमारे पास HYDRAULIC BRAKE है। आ, इसको भी हमने चार पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया है, चार पार्ट्स के अंदर जो है वो तोड़ा हुआ। पहला वही principal, फिर construction, फिर working और फिर इसके uses. तो principal इसका भी वही है, ये भी pascal law के ऊपर जो है वो काम करता है कि it works on the principle of Pascal. और pascal law क्या था वो यहाँ पे जो है वो define कर देना है कि, आ, जब प्रेशर लगाया जाता है लिक्विड के ऊपर तो वो इक्वली ट्रांसमिट हो जाता है तमाम के तमाम पूरे के पूरे लिक्विड के ऊपर।
अगर construction की बात करें HYDRAULIC BRAKE SYSTEM की, तो HYDRAULIC BRAKE SYSTEM basically automobiles के अंदर होता है, गाड़ियों के अंदर होता है। बड़ी बड़ी जो हमारे पास हैवी गाड़ियाँ होती हैं, ट्रक्स होते हैं, उनके अंदर ये वाला HYDRAULIC BRAKE SYSTEM जो है वो मौजूद होता है। और इससे जो है वो हम लोग गाड़ियों को रोकते हैं, मतलब ये ब्रेक होती है या फिर ब्रेक जो काम कर रही होती है गाड़ियों के अंदर बड़ी बड़ी हैवी, वो हाइड्रोलिक सिस्टम के ऊपर काम कर रही होती है। तो अगर इसकी construction देखें इस सिस्टम की, HYDRAULIC BRAKE SYSTEM की, तो a HYDRAULIC BRAKE consist of a tube which contains oil called brake oil. तो ये ट्यूब से मिलके बनी होती है HYDRAULIC BRAKE, जिसके अंदर एक ऑयल या फिर जिसके अंदर जो लिक्विड हम लोग डालते हैं वो ऑयल होता है, जिसको हम लोग ब्रेक ऑयल बोलते हैं, जो अक्सर गाड़ियों के अंदर और हैवी बाइक के अंदर भी जो है वो डलता है, जिसे हम लोग ब्रेक ऑयल बोलते हैं। वो एज ए लिक्विड काम कर रहा होता है हमारी गाड़ियों के अंदर, जिससे यूज़ करते हुए हम लोग HYDRAULIC BRAKE SYSTEM apply करते हैं। This tube is fitted with a piston working in a master cylinder. और ये जो पूरी की पूरी ट्यूब होती है ये एक मास्टर सिलेंडर के साथ कनेक्ट होती है, जिसके अंदर एक पिस्टन वर्क कर रहा होता है, जिसकी मदद से हम लोग प्रेशर अप्लाई कर रहे होते हैं इस पूरे के पूरे लिक्विड के ऊपर या फिर ऑयल के ऊपर। तो इसके अंदर जो मास्टर सिलेंडर है वो ये रहा, ये जो पूरे का पूरा हमारे पास सिलेंडर है इसे मास्टर सिलेंडर बोलते हैं। और ये जो चीज़ है ये हमारे पास फुट पेडल होता है, गाड़ियों के अंदर मौजूद होता है, जिसकी मदद से हम लोग प्रेशर अप्लाई करते हैं इस पूरे के पूरे आगे लिक्विड के ऊपर। ये पूरी की पूरी ट्यूब है और यहाँ से जो ये पाइपलाइन है या फिर ये जो ट्यूब है ये दूसरी व्हील के ऊपर जो जा रही है, अदर व्हील्स, मतलब ये आगे से जो है वो कंटिन्यू है और ये इस तरह से घूमते घूमते चारों टायरों के ऊपर, ये चारों व्हील्स के ऊपर इसी तरह से आगे कनेक्टेड होती है ये वाली tube. The master cylinder is linked with four other small cylinders, each containing a piston of larger area for each wheel of the automobile. तो ये जो हमारा मास्टर सिलेंडर है ये आगे मज़ीद चार व्हील के साथ, अगर फोर व्हीलर है और चारों के चारों के ऊपर अगर ब्रेक जो है वो लगी हुई है, तो ये जो मास्टर सिलेंडर होगा ये चारों के चारों व्हील के साथ कनेक्ट होगा और हर व्हील के अंदर एक अलग से सिलेंडर मौजूद होगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो मास्टर सिलेंडर है ये लिंक्ड है फोर अदर स्मॉल सिलेंडर्स। तो ये हमें व्हील का जो है वो एक व्हील का आ, हिस्सा दिखाया हुआ है, जिसके अंदर ये जो मौजूद है ये वाला, ये वाली जो चीज़ है ये हमारे पास आ, व्हील सिलेंडर है।
तो मास्टर सिलेंडर कनेक्टेड है चार मज़ीद व्हील सिलेंडर के साथ, जो कि चारों टायरों के ऊपर मौजूद है, और इनके अंदर, इन सिलेंडर के अंदर मज़ीद फिर आगे पिस्टन जो है वो मौजूद है, जो कि इस्तेमाल किया जाता है प्रेशर को अप्लाई करने के लिए इस व्हील के ऊपर, और उसकी वजह से जो है ये ब्रेक लगती है। ये हमारे पास ब्रेक शू है जिसकी वजह से जो है वो गाड़ी रुकती है, और ये स्प्रिंग है। तो ये हमारे पास स्प्रिंग है जो इसको रिटर्न करता है अपनी ओरिजिनल हालत के ऊपर, यानी कि जब हम लोग प्रेशर यहाँ से हटाते हैं तो ये उसको अपनी ओरिजिनल हालत के ऊपर वापसी लेके जाता है, या फिर इसको रिटर्न स्प्रिंग भी बोलते हैं। तो ये सिंपली हमारे पास construction थी। और अगर working की बात करें तो foot pressure on the brake pedal is transmitted via lever to the piston in the master cylinder. कि ये जो हमारे पास फुट पेडल है, इससे हम लोग एक फुट प्रेशर जनरेट करते हैं या फिर फुट प्रेशर अप्लाई करते हैं, एग्जर्ट करते हैं ऑन the brake, इस पूरी की पूरी ब्रेक के ऊपर। और ये जो फुट प्रेशर है हमारा, जो हम इस फुट पेडल से एग्जर्ट करते हैं, is transmitted via lever to the piston in the master cylinder. कि ये जो फुट प्रेशर है जो इस फुट पेडल से हम लोग जनरेट करते हैं, एग्जर्ट करते हैं, ये इस लीवर के थ्रू, इस लीवर के थ्रू, ये जो हमारे पास लीवर लगा हुआ है इसके थ्रू जब हम लोग इसको अप्लाई करते हैं तो ये अंदर की तरफ प्रेस होता है, यानी कि इसको अंदर की तरफ प्रेस करता है इस पिस्टन को, और अंदर की तरफ प्रेस करने से एक प्रेशर जो है वो हमारे पास यहाँ पे एग्जर्ट होता है या फिर ट्रांसमिटेड हो जाता है इस पिस्टन के ऊपर। यानी कि फ़र्ज़ करो कि यहाँ से हमने इसको नीचे की तरफ दबाया और ये जो है वो इस तरह से हो गया, और इस तरह से जब होगा तो ये यहाँ से कनेक्टेड होता है, और कनेक्टेड होने की वजह से फिर ये वाला जो इसका जो पाइप होता है, ये वाला पूरे का पूरा, ये पिस्टन से कनेक्ट है, और ये पिस्टन को अंदर की तरफ जो है वो दबा देता है। और मतलब ये कि जो प्रेशर होता है हमारा फुट प्रेशर, वो अब इस लीवर के थ्रू इस पिस्टन के ऊपर चला जाता है, इस पिस्टन के ऊपर अंदर की तरफ चला जाता है। And so in the brake oil also. अब जब पिस्टन अंदर की तरफ मूव कर रहा है तो यहाँ पे जो ब्रेक ऑयल मौजूद है, आ, ये उसके ऊपर भी प्रेशर अप्लाई करेगा, यानी कि जो हमारा फुट प्रेशर है वो ट्रांसमिट होता होता है इस लीवर के थ्रू पिस्टन के ऊपर गया, और पिस्टन से जो है वो आगे ब्रेक ऑयल के ऊपर भी ट्रांसमिट हो गया, या फिर ब्रेक ऑयल के ऊपर भी जो है ये प्रेशर अप्लाई हो गया। This pressure will be transmitted equally and simultaneously to all four wheels. और ये जो प्रेशर है, चूँकि यहाँ पे जो है वो पूरे का पूरा लिक्विड मौजूद होता है इस पाइप के अंदर, तो वो जो हमारा प्रेशर है वो अब ब्रेक ऑयल के थ्रू, जो कि ये लिक्विड के तौर पे काम कर रहा है यहाँ पे, ट्रांसमिट होता होता चारों के चारों व्हील्स के ऊपर साइमल्टेनियसली, यानी कि एक ही वक्त के अंदर, और इक्वली का मतलब कि बिल्कुल इक्वल, जो इसके ऊपर आएगा वही इसके ऊपर आएगा, जो कि pascal law हमें बताता था। आ, चारों के चारों व्हील के ऊपर पहुंच जाएगा। और व्हील के ऊपर पहुंचने के बाद क्या होगा कि ये वाला जो पिस्टन है जो व्हील सिलेंडर के अंदर काम कर रहा होता है, वर्क कर रहा होता है, वो यहाँ पे ब्रेक अप्लाई कर देता है, यानी कि टायर को जो है वो जाम कर देता है, या फिर ब्रेक शू के ज़रिए से टायर को रोक देता है।
तो ये इसकी working थी कि यहाँ से हमने फुट पेडल से एक फुट प्रेशर जनरेट किया, अप्लाई किया और वो इस लीवर की मदद से पिस्टन के ऊपर गया और पिस्टन की मदद से या फिर पिस्टन के थ्रू जो है वो ब्रेक ऑयल के ऊपर गया और ब्रेक ऑयल के थ्रू जो है वो फिर पूरे के पूरे चारों व्हील्स के ऊपर कन्वर्ट हो गया या फिर ट्रांसमिट हो गया या फिर ट्रांसफ़र हो गया। और जब पूरे के पूरे चारों व्हील्स के ऊपर ट्रांसफ़र हुआ तो उसके अंदर जो पिस्टन मौजूद था चारों के चारों व्हील के अंदर, आ, उनके व्हील सिलेंडर के अंदर जो पिस्टन मौजूद था उसकी मदद से ब्रेक अप्लाई हो गई। तो ये हमारे पास जो है वो HYDRAULIC BRAKE SYSTEM होता है, जो अक्सर गाड़ियों के अंदर, बड़ी-बड़ी जो गाड़ियाँ होती हैं, आ, अक्सर के अंदर जिस जिसके अंदर ब्रेक ऑयल डलता है उसके अंदर जो पूरे का पूरा सिस्टम हो रहा होता है, ब्रेक किस तरह से लग रही होती है वो इसी तरह से ये पूरे का पूरा प्रोसेस जो है उसके अंदर हो रहा होता है। uses की बात की जाए इसकी तो it is use to stop motion of the vehicles. नाम से ही पता लग रहा था कि HYDRAULIC BRAKE का मतलब कि ब्रेक लगाएंगे, और ब्रेक लगाने से क्या होता है कि जो हमारे पास, अ, व्हीकल्स होते हैं उनकी मोशन स्टॉप हो जाती है। तो ये इसका एक यूज़ है। एक और यूज़ इस तरह से लिख सकते हैं कि it is use to control the speed of the vehicles, मतलब कि गाड़ियों की जो स्पीड होती है उसको कंट्रोल करने के लिए भी ये काम आती है। मतलब ये कि काफ़ी तेज़ चल रही है और हमें जो थोड़ी सी हल्की करनी है, कंट्रोल करनी है, तो हम जो HYDRAULIC BRAKE है वो अप्लाई कर देंगे या फिर ब्रेक जो अप्लाई कर देंगे। तो ये हमारे पास HYDRAULIC BRAKE SYSTEM था, आ, जो कि pascal law की application थी, दूसरी application थी। तीन application pascal law की हमने पढ़ी, HYDRAULIC LIFT, HYDRAULIC PRESS और ये वाली HYDRAULIC BRAKE। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।